कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो है आप देख सकते हैं, ये जो है कुर्ती है और इसमें जो है सिर्फ डिज़ाइन बना हुआ है। मैंने सिर्फ इसमें कटिंग की हुई है। अब मैं इसमें जो है बॉटम के कलर की पाइपिंग लगाऊँ तो किस तरह से लगाऊँगी। यहाँ से मैंने बैक के पार्ट में भी सेम वैसे ही पाइपिंग लगानी है। पीछे से गला मीडियम साइज का रखा हुआ है तो मैंने रेबदार कपड़ा लिया हुआ है, थोड़ा कम था तो मैंने यहाँ से इसे स्टिच करके ऐड किया हुआ है। देखिए कितने इजी तरीके से जो है हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे। सबसे पहले ये हमारी राइट साइड है, राइट साइड से हमें ये देखिए इस कपड़े को बिल्कुल इस तरह से डबल लहर में करना है और इसके ऊपर से इसमें इसके ऊपर से हमने सिलाई डालनी है। पूरे में हमने इस तरह से देखिए डबल लहर में कपड़े को लिया है और इसमें पूरे में लगा दिया है। देखिए आगे की साइड भी पीछे की साइड भी। अब ये देखिए ध्यान से देखिएगा अब हम किस तरह से इसमें पाइपिंग बनाएंगे। जो अंदर से हमने इसमें कटिंग कर दी है एक्स्ट्रा कपड़े की, देखिए बिल्कुल कम मार्जिन में इसमें कपड़ा रखा हुआ है हमने। इस तरह से हमने इस कपड़े को अंदर को अपनी तरफ को लाना है इस तरह से, और इसके बाद जो अपने आप ही इसमें जो ये वाला ये वाली परत है इससे हमारी मोटी सी पाइपिंग बन जाएंगी इस तरह से, और इसके ऊपर से हम सिलाई डालेंगे इस तरह से। इसे अच्छे से रखेंगे और पूरे में हम यही इसी तरह की पाइपिंग लगाएंगे। देखिए इसको अंदर जो कपड़ा है इसे अंदर की तरफ को करेंगे हम इस तरह से, और इस तरह से हमारी ये देखिए इसमें बहुत ही सुंदर पाइपिंग बन रही है। और बिल्कुल इसकी जो मिड पॉइंट है इसके ऊपर से हम सिलाई डालेंगे, जो सिलाई बिल्कुल भी नहीं दिखेगी हमारी। ये देखिए आप देख सकते हैं पीछे हमारी पाइपिंग रेडी हो रही है। बस इसी तरह से हमने इसे अंदर को करना है और इसके ऊपर से हमने इस तरह से, अगर हम डायरेक्ट ऐसे ही लगाएंगे तो ये लूज़ हो जाएगा हमारा कपड़ा। अगर हम इसे देखिए इस पाइपिंग को इस तरह से अंदर की तरफ को फोल्ड करेंगे इस तरह से इसमें पाइपिंग ये जो कपड़ा है इसके अंदर, तो ये हमारी मोटी मोटी सी पाइपिंग बन जाएगी, बिल्कुल भी इसमें अंदर को कपड़ा नहीं जाएगा। पूरी हमने देखिए इसी तरह से इसे पूरी को हमने इसी तरह से स्टिच करना है। आप देख सकते हैं बैक के पार्ट में हमारे जो है पाइपिंग बिल्कुल अच्छी लग चुकी है। अब इसके फ्रंट में भी हम सेम इसी तरह से ये जो कपड़ा है इसको अंदर इस तरफ से लेंगे और जो हमारी इसमें जो ये देखिए डबल लहर का कपड़ा लिया इसे इसके ऊपर से लेंगे और इस तरह से इसमें पूरे में हम इसी तरह से सिलाई डालेंगे।
तो इसमें जो हमारी ये बिल्कुल readymade Gala ही लगेगा, अच्छी इसमें ये पाइपिंग अच्छी लगेगी इसमें। इस तरह से हम पूरे में इसे ऐड करेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं, अब हमने इसमें कोई थ्रेड भी नहीं लगाया और इसी का थ्रेड बन गया हमारा, जो इसमें अंदर अंदर से हमने सिलाई डाली और दोनों तरफ से हमारे देखिए कितनी सुंदर इसमें पाइपिंग बन गई। ये हमारा जो फ्रंट का गला है, आप देख सकते हैं ये हमारा फ्रंट का गला है और एक मिनट में रेडी हो चुका है। ये तो मैं आपको वीडियो के लिए बता रही हूँ अच्छे से। देखिए कितना सुंदर गला बन गया है, बिल्कुल रेडीमेड ही लग रहा है, जो कि इसमें बिल्कुल भी readymade Gala नहीं था। हमने जो बॉटम के पाइप जो इसमें सलवार का जो है कपड़ा है रेबदार वो लिया और इससे बनानी हमने पाइपिंग बनाई है। आप भी इस तरह से इसमें गले में जो है पाइपिंग बना सकते हैं। ये देखिए ये इसका ये इसका बैक का है और ये इसका फ्रंट का है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.